हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-10 का Unit-7 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में किस तरह के लेसन्स हैं, कितने लेसन्स हैं, किस तरह के टॉपिक्स बन सकते हैं, उन टॉपिक के बेसिस पे किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, क्वेश्चंस का पैटर्न क्या हो सकता है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इसका बेनिफिट ये होगा कि आपको पहले से ही आइडिया रहेगा कि इसके अंदर में ये चीज़ें हमें पढ़नी है, इस लेसन के अंदर में ये टॉपिक्स हैं, ये क्वेश्चंस हैं, तो आप इजीली उनको कवर कर पाओगे। इसका बेनिफिट एक और ये रहने वाला है कि एग्ज़ाम पास आ चुका है, एग्ज़ाम के डेट अनाउंस हो चुके हैं, उतना समय है नहीं कि आप एक एक चैप्टर पे पूरा टाइम दे सको, तो इस तरह से सेलेक्टिव स्टडी करके आप अच्छे नंबर ला सकते हो। अगर आप MA History के स्टूडेंट हो, चाहे पार्ट 1, पार्ट 2, MHI-01 से लेकर MHI-010 तक का कोई भी सब्जेक्ट है आपके पास, तो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक सजेशन ये है कि हमारे चैनल The E Nub के ऊपर में आ, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस बनी हुई हैं, उनको ज़रूर देखें। लास्ट 5 ईयर की क्वेश्चन पेपर की वीडियो ज़रूर देखें, जिससे आपका syllabus ऑलमोस्ट 90% कवर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो बनी हुई है, जो आपके पूरे बुक के अंदर में किस तरह के टॉपिक्स हैं वो बनी हुई है, तो उनको वीडियोस ज़रूर देखें, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है अपने नंबर को बूस्ट करने में, गेन करने में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो यूनिट नंबर 7 का, औपनिवेशिक नगर। अब देखो, ये जो पूरा टाइम पीरियड है जब हम अंग्रेजों के गुलाम थे, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे अंदर में शासन कर रही थी, हमारे ऊपर शासन कर रही थी, उस टाइम पीरियड पे किस तरह का नगर का उद्भव हुआ उसके बारे में इस यूनिट के अंदर में हम बात करेंगे। तो इसके दो यूनिट रहते हैं। Unit-7 के अंदर में हम नगर 1 का पार्ट 1 पढ़ते हैं और यूनिट 8 के अंदर में हम पढ़ेंगे सेकेंड पार्ट, जो अगली वीडियो के अंदर में हम बात करेंगे। चलिए हम यहाँ पे पहला लेसन जो हमारा आता है 33, जिसके अंदर हम बात करते हैं औपनिवेशिक भारत में आश्रित नगर नगरीकरण तथा नगरीकरण के नवीन शहरी रूप। अब देखो, उस टाइम पे किस तरह का नगरीकरण था ये थोड़ा सा देखा जाए तो इसके अंदर में कुछ खास क्वेश्चन ही बनता है, पर किस तरह से अंग्रेजों ने डिवाइड किया अलग अलग तरीके से। जैसे देखो, अंग्रेजों ने अपने जो आर्मी के लोग थे उनको रहने के लिए उन्होंने छावनियाँ बनाई, ठीक है। छावनियाँ क्या होता है, कैंट जिसे हम कहते हैं, या फिर जहाँ पे आर्मी ऑफिसर रहते हैं, या फिर जहाँ पे आर्मियों को रहने की जगह होती है, सेनाओं के रहने की जगह होती है, उसे छावनी कहते हैं, ठीक है। तो उन उन्होंने एक छावनी बनाई, तो वो भी एक नगर के रूप में देखा गया कि किस तरह से इसका स्ट्रक्चर किया गया, ठीक है। वहीं पर जैसे नहरों नहर का निर्माण किया जा रहा था, ठीक है, तो नहर के आसपास में जो इलाका विकसित हुआ वो नहर कॉलोनियों के तौर पे माना गया। नहर क्या होता है, जहाँ पे पानी का स्रोत स्रोत। तो जब अंग्रेज भारत के अंदर में आए तो उन्होंने देखा पानी की बहुत ज़्यादा किल्लत है, ठीक है, पानी की बहुत ज़्यादा कमियां हैं भारत के अंदर में, बहुत प्रॉब्लम्स हैं पानी को लेकर, ठीक है, सिंचाई के प्रॉपर साधन उपलब्ध नहीं है। तो उन्होंने आर्टिफिशियल्स, मतलब आर्टिफिशियल मतलब क्या, अपने आप निर्मित, मानव निर्मित नहर निर्माण किया उन्होंने, और नहर के आसपास में कॉलोनियाँ बसना शुरू हुई, ठीक है। तो उनको बसाया गया, बनाया गया, ठीक है, उसके कई सारे रीजंस थे, तो उसको बनाया गया। तो वो क्या रीजंस थे, किस तरह से बना, किस तरह से लोग रहते थे, उसके अंदर में पढ़ोगे नहर कॉलोनियों के अंदर में। फिर देखो, रेलवे का भी निर्माण हुआ, तो रेलवे के निर्माण के अंदर में रेलवे के बहुत सारे लोग उसके अंदर में शामिल थे, बहुत सारे लोग उसको बनाते थे या उसके लिए ऊपर वर्क करते थे।
आज के समय में भी सेम तरीका है। तो रेलवे कॉलोनियों का भी निर्माण किया गया। रेलवे कॉलोनियाँ आज भी आप देखते होंगे अपने घर के आसपास में कई जगह पे रेलवे कॉलोनियाँ बनी रहती हैं जहाँ पे रेलवे कर्मचारी रहते हैं, ठीक है। तो रेलवे कर्मचारियों के लिए रेलवे कॉलोनियों का निर्माण किया गया। वहीं पे जो हिल इलाके थे जहाँ पे हिल स्टेशंस का निर्माण किया गया। तो ये अंग्रेजों के स्टार्टिंग के समय में जो नवनी नवीन शहरी रूप थे ना, वो इस तरह से दिखते हैं। छावनी, ठीक है, नहर कॉलोनी, नहर कॉलोनी जहाँ पे नहर बहता था उसके आसपास का इलाका। फॉर एग्जांपल ये मान के चल लो जैसे बनारस हो गया, लखनऊ हो गया, इलाहाबाद हो गया, जहाँ से ना मतलब नदी जा रही है उसके आसपास के इलाकों को किस तरह से विकसित किया गया मॉडर्न डेज के ऊपर में, तो वो यहाँ पे हम बात करते हैं। रेलवे कॉलोनीज हो गई और हिल स्टेशंस हो गए। तो ये अंग्रेजों ने आश्रित नगरीकरण तथा नवीन शहरी रूप के रूप में इनको विकसित किया, ठीक है। ये इस चैप्टर के अंदर में आपको पढ़ने के लिए मिलता है। अगले चैप्टर के अंदर में हम बात करें तो चैप्टर नंबर 34, ये जितने भी टॉपिक्स ऊपर बताए थे ये कुछ खास है नहीं, पर टिप्पणी बेसिस पे कई बार आ जाता है, तो थोड़ा सा आपको रफली स्टडी करने की जरूरत है, ज़्यादा टाइम देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। चौंतीसवें चैप्टर की बात करें तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं औपनिवेशिक नगर, नगरों में नस्ल, वर्ग और जातीयता, ठीक है। यहाँ पे हम बात करें तो देखो ये इसके अंदर में जो पूरा ना नगर जैसे बन रहा था, जब बनाया जा रहा था कि भैया ये वाला ये इलाका है, ये वाला ये है, वो ऐसे करके पूरा जब बांटा जा रहा था, तो वहाँ पे भी देखा गया कि नस्ल के आधार पर, वर्ग के आधार पर और जातीयता के आधार पर कई बार विभाजन किया गया, ठीक है। जो निम्न वर्ग थे, जैसे कि निम्न वर्ग थे उनको अलग रखा गया, ठीक है, जो ऊंचे कास्ट से उसको अलग रखा गया, वर्ग के आधार पर, नस्ल के आधार पर यहाँ पे किया गया। जैसे देखोगे ना तो प्रेसिडेंसी नगर का उद्भव हुआ। यहाँ पे इस चैप्टर के अंदर में आपको पढ़ने के लिए क्या मिलेगा, प्रेसिडेंसी नगरों का उद्भव हुआ। प्रेसिडेंसी नगरों में क्या हुआ कि जो भी श्वेत कलर के लोग थे, जो वाइट पीपल थे, उनके लिए वाइट वाले पूरा अलग से नया घर बनाया गया, ठीक है, उनको वाइट वाले सेक्शन में रखा गया एकदम नए वाले में। और जो अश्वेत थे, जो भारत के थे, ब्लैक वाले, ठीक है, ब्लैक वाले के लिए क्या किया गया कि उनको अलग से चार दीवारी बनाकर अलग रखा गया, ठीक है। तो वाइट वालों के लिए स्पेस स्पेस पूरा था, जगह अच्छे से बनाई गई, अच्छे से तरीके से डेकोरेट किया गया, पर ब्लैक वालों के लिए एक तरह से पूरा जेल जैसा बना दिया गया, मतलब एक तरह से चार दीवारी और उसके अंदर में उनको ठूस दिया गया। तो इस तरह से क्या था, यहाँ पर भी हमें देखने के लिए क्या मिलता है, नस्ल के बारे में देखने के लिए मिलता है, वर्ग के आधार पर दिखता है, जातीयता के आधार पर यहाँ पे किया गया। अब श्वेत पीपल कौन थे, जो अंग्रेज थे वो अपने आप को श्वेत माने, और जो ब्लैक पीपल कौन थे, तो जो दूसरे वाले थे। आपने मर्द मूवी देखी होगी, तो मर्द मूवी में क्या होता है, आप थोड़ा सा अगर देख रखा है आपने मर्द मूवी तो थोड़ा सा आप याद करोगे, तो महल होता है, महल के महल महल होता है, महल के सामने में सारे झुग्गी रहती है, सिर्फ झुग्गी रहती है, और महल के इस साइड में लिखा रहता है dogs and in people not allowed, ऐसा करके आपने देखा होगा मूवी के अंदर में, जब अमिताभ बच्चन कुत्ते और घोड़े गाड़ी के साथ में लेके चले जाते हैं अंदर, ठीक है। तो इस तरीके से रहता था, ठीक है। तो मतलब ये दीवार होती थी जहाँ पे एक तरफ श्वेत पीपल रहते थे, दूसरे में अश्वेत पीपल रहते थे, ब्लैक वाले और व्हाइट वाले, इस तरह से बटा रहता था, ठीक है। तो वो वहाँ पे मूवी के अंदर में भी दिखाया गया है सीन को।
ठीक है, तो यहाँ पे पता है जैसे प्रेसिडेंसी नगरों की बात की जाएगी इस चैप्टर के अंदर में, तो आपको किस चीज़ का ध्यान रखना है इस वाले चैप्टर के अंदर में कि अलग-अलग बेसिस पे पूछा जाएगा प्रेसिडेंसी नगर के बारे में। जैसे प्रेसिडेंसी नगर मद्रास में क्या हाल था, ठीक है, प्रेसिडेंसी नगर बम्बई में क्या हाल था, बम्बई का स्पेशली ध्यान रखना, ठीक है, कलकत्ता में किस तरह से रहा। तो इस तरीके के बेसिस पे ना इन तीनों जगहों के बारे में पूछा जाएगा कि वहाँ पे किस तरह से नस्ल विभेद हुआ, ठीक है, वर्ण का, जातीयता का किस आधार पर रहा, किस प्रकार से नगरों का उद्भव हुआ, औपनिवेशिक नगरों का किस तरह से उद्भव हुआ, इनके बारे में यहाँ पे पूछा जाएगा। ठीक है, तो आप इसके बेसिस पे आप स्टडी करोगे, इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको अच्छे से थोड़ा करना पड़ेगा आपको। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 35, जहाँ पे हम बात करते हैं नगर एक भव्य प्रदर्शन स्थल के रूप में। अब देखो नगर को किस तरह से भव्य प्रदर्शन के स्थल के रूप में यूज किया गया, तो औपनिवेशिक सत्यापथ कला के अंदर में, मतलब जो भी औपनिवेशिक टाइम पीरियड था इसके अंदर में कुछ खास क्वेश्चन इस चैप्टर के अंदर में, पर यहाँ पे हम बात करें तो औपनिवेशिक काल में क्या था, कला, ठीक है, नगर नियोजन व्यवस्था बहुत ज़्यादा विकसित हुई। रीज़न ये था कि भारतीय जो कला क्षेत्र था वो था, पर उस तरह से नगरों के अंदर में उसको उपयोग नहीं किया गया, उतने बड़े लेवल पे उपयोग नहीं किया गया था। पर अंग्रेजी स्ट्रक्चर के रूप में जब अंग्रेज आए तो उन्होंने देखा, फिर उसको अपने स्ट्रक्चर के अंदर में शामिल किया, उसको उस तरीके से यूज़ किया, ठीक है, तो अद्भुत देखने के लिए मिला नज़ारा, ठीक है। उन्होंने अपनी अंग्रेजी तौर तरीके से, जिस तरह से इंग्लैंड में घर मिलते हैं, आज भी आप अगर भारत में जाओगे तो कई जगह पर उसी तरह के घर मिलेंगे। चाहे आप इंग्लैंड में चले जाओ, इंग्लैंड के अंदर में जो, भारत के अंदर में जो, चाहे आपका सर्वोच्च न्यायालय हो, सुप्रीम कोर्ट हो गया, चाहे संसद भवन हो गया, या और भी कोई जो इमारत जो अंग्रेजों ने बनाया है, वो अगर इंग्लैंड जाओगे तो वहाँ पे काफ़ी हद तक सिमिलर दिखेंगी चीज़ों के अंदर में कि ये तो सिमिलर ही है, दोनों तो सेम ही दिख रहा है, ठीक है। इस, इस तरह की चीज़ें भी आपको देखने के लिए मिलेंगी। तो यहाँ पे नॉर्मली क्वेश्चन क्या बनता है कि औपनिवेशिक काल के अंदर में कला और नगर नियोजन व्यवस्था किस प्रकार का था, किस तरह से नगर नियोजन का व्यवस्था किया गया, तो बांटना, उसका सही से निर्माण करना, ठीक है, आ, सही तरीके से पूरा बंटवारा करना, जैसे ब्लैक और व्हाइट का ही बनाया जाता है, श्वेत और अश्वेत के लिए बनाया गया, तो किस तरीके से निर्माण किया गया, किस तरह से स्थलों को चुना गया, तो वो सारी चीज़ें रहती हैं। अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन के पश्चात अब देखो यहाँ पे एक और टॉपिक आता है इस वाले चैप्टर के अंदर में कि अठारह सौ सत्तावन के बाद में नगर नियोजन व्यवस्था के ऊपर में क्या प्रभाव पड़ा। अठारह सौ सत्तावन से पहले क्या था कि सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, सारे अंग्रेज उस पर स्पेंड कर रहे थे, चीज़ें लगा रहे थे, पर अठारह सौ सत्तावन में जब विद्रोह हुआ तो उसके बाद अंग्रेजों के मन में भी एक डर था कि यार किस तरह से हम इसके ऊपर स्पेंड करें, किस तरह से हम ये चीज़ें लगाएं, क्योंकि रीज़न ये था कि औपनिवेशिक काल स्टार्ट हो जाता है और औपनिवेशिकरण मतलब औपनिवेशिक काल तो स्टार्ट था ही पूरा, तो औपनिवेशिक काल चल ही रहा था, पर अठारह सौ सत्तावन के बाद क्या होता है कि भारत के लोगों के अंदर में थोड़ा सा जागरूकता आ जाती है कि हम इनके गुलाम बने हुए, तो वो विद्रोह करने लगते हैं, ठीक है। कई अलग अलग जगह पे विद्रोह अलग अलग तरीके से देखने के लिए मिलता है, तो वो सही तरीके से वहाँ पे विकसित नहीं हो पाते हैं और उसके डर से, ठीक है, दोबारा कभी अगर हमला ना हो, चीज़ें ना हो, तो अपनी सिक्योरिटी के लिए फिर अलग अलग तरीके से किलेबंदी करना स्टार्ट कर देते हैं कि भैया अठारह सौ सत्तावन में क्या हुआ कि ये पूरा एकदम हमारे जान पे बनाई थी, तो दोबारा ऐसा ना हो तो उसके लिए वो क्या करते हैं, किलेबंदी पे जोर देते हैं और उसको किलेबंदी करना, ये सारी चीज़ें करना एक तरह से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो इस वाले चैप्टर के अंदर में कुछ खास तो है नहीं, बट आप रफली स्टडी कीजिएगा।
चैप्टर नंबर 36 की बात करें तो नगर एक आंदोलन स्थल के रूप में, ठीक है, यहाँ पे नगर किस तरह से एक आंदोलन स्थल के रूप में था, तो इसमें भी कुछ खास चैप्टर नहीं, कुछ है नहीं, पॉइंट्स है नहीं। नॉर्मली इसके अंदर में बात की गई है कि किस तरह से नगरों को बनाया गया, ठीक है, किस तरह से उसका उपयोग किया गया, तो वो है बस, और कुछ है नहीं इसके अंदर। पूरे इस यूनिट के अंदर में जो आपका रहेगा चैप्टर नंबर 34 पढ़िए, वो इंपॉर्टेंट है, बाकी कुछ खास इसके अंदर में है नहीं। चैप्टर नंबर 33 भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसके अंदर में छावनियाँ, नहर और रेलवे कॉलोनियाँ, हिल स्टेशन ये थोड़ा सा आता है, तो थोड़ा सा पढ़ लोगे तो अगर टिप्पणी बेसिस क्वेश्चन आता है तो 10 नंबर में लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से ये Unit-7 था दोस्तों। अगर कहीं पे कुछ कन्फ्यूजन हो, कहीं कुछ डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको व्हाट्सअप ग्रुप से ज्वाइन होना है तो कमेंट कीजिए, मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सअप ग्रुप को भी। एंड अगर कुछ भी डाउट हो, कुछ भी हो, कमेंट करके पूछ लीजिए, सोशल मीडिया पे पूछ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में सभी का लिंक दिया हुआ है। एंड मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को वीडियो अच्छी लगी हो, समझ में आई हो। अगर आपके लिए वीडियो वैल्यूबल है प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए हमारे चैनल को, ठीक है, जिससे हम भी आगे बढ़े और आपके लिए हम बहुत मदद कर सकें, आपकी और भी चीज़ें वीडियोस बना सकें। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.